Hello everyone, welcome back to my YouTube channel teaching subjects. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं मेरे बारे में। आ, मेरे बारे में आपके काफ़ी सारे क्वेश्चंस रहते हैं कि मैम आप कहाँ से हो, आप अपने बारे में बताइए, आप कैसे टीचर बने, मतलब जो भी प्रोसेस है आप पूछते रहते हैं, कुछ ना कुछ क्वेश्चंस आपके आते रहते हैं। और आपको ये पता भी होना चाहिए क्योंकि आप मेरे से इतनी सारी गाइडेंस लेते हैं तो आपको पता होना बहुत ज़रूरी भी है कि मैं हूँ कौन, मैं आपको इतनी सारी गाइडेंस कैसे दे रही हूँ। ओके, तो इस वीडियो में आज बात करते हैं Nikita Tiwari के बारे में। ओके, तो सबसे पहले आपको मेरा नाम तो पता ही है, Nikita Tiwari. हाँ, आ, मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती हूँ। मेरी सारी सिस्टर्स हैं, I have no brothers. Okay, teacher हैं सब। हुँ? अब सबसे पहले तो हम स्टार्ट करते हैं मेरा स्टार्टिंग से वन टू फाइव क्लास से हम स्टार्ट करते हैं मेरे बारे में। वन से लेकर फाइव क्लास में जो है मैं एवरेज स्टूडेंट थी। जो कहते हैं ना बच्चा कुछ कुछ टॉपिक्स पढ़ के जाता था, जो सारी चीज़ें नहीं पढ़ता, एग्ज़ाम एग्ज़ाम से जस्ट पहले जो पढ़ता है वैसे वाला बच्चा थी मैं। तो वन से फाइव क्लास में ऐसे एवरेज पास पास होने इतना मार्क्स लेके आ जाती थी और पढ़ के सिर्फ हिंदी वाले एग्ज़ाम में जाती थी, बाकी और किसी सब्जेक्ट में पढ़ के नहीं जाती थी क्योंकि कुछ आता ही नहीं था। वन से फाइव तक बहुत लेज़ी थी मैं। उसके बाद सिक्स क्लास में एडमिशन हुआ, हमारा स्कूल चेंज हुआ क्योंकि वन टू फाइव हम एक स्कूल में पढ़ते हैं। मेरा एम सी डी स्कूल था, गवर्नमेंट स्कूल था, उससे मैंने पढ़ाई की है। तो वहाँ पे वन टू फाइव में पढ़ा, उसके बाद सिक्स क्लास में गए, पूरा पैटर्न चेंज हो गया, सिलेबस चेंज हो गया, एक तरीके से आपको पीरियड्स लगने लगे हैं, first period, second period, third period, ऐसे करके पीरियड लगते थे और फिर उसमें क्लास होती थी। तो फिर क्या हुआ, सिक्स क्लास में संस्कृत नया सब्जेक्ट आया था, तो संस्कृत में मेरा जब फर्स्ट टर्म का एग्ज़ाम हुआ और संस्कृत क्योंकि एकदम नहीं थी, मैं फ़ेल हो गई संस्कृत में। ओके, जब मैं संस्कृत में फ़ेल हुई तो एक होता है ना आपको एक झटका सा लगता है कि अरे यार, मतलब जो मेरे से ज़्यादा डफर स्टूडेंट्स थे वो पास थे और मैं फ़ेल हो रखी थी। और फिर ये बात जब मेरे घर पे पता चली तो मेरी जो दीदी हैं उन्होंने मेरी खूब मतलब पिटाई तो नहीं कहेंगे, खूब डांट लगाई थी। और एक वो टाइम था, इसके साथ ही मेरी सिस्टर जब स्कूल में आई थी तो मेरी मैथ्स वाली टीचर ने भी बोला था कि आ ये बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं करती, ऐसे करके खूब डांट पड़ी। तो घर जाके क्या हुआ, मेरी सिस्टर्स ने मेरे ऊपर ध्यान देना स्टार्ट कर दिया और उसके बाद से मेरा जो इंटरेस्ट है पढ़ाई में आने लगा। क्योंकि एक होता है ना आपको जब कुछ बात दिल पे लग जाती है कि अरे यार मेरे को कैसे ऐसे बोल दिया, तो उसके बाद से जो है मैंने पढ़ाना सॉरी पढ़ना स्टार्ट कर दिया। सिक्स क्लास में फिर मेरी थर्ड पोजीशन आई थी क्लास में। उसके बाद हमारा सेक्शन फिर सेवन्थ क्लास में चेंज हुआ, तो सेवन्थ क्लास से लेकर आपका ट्वेल्थ क्लास तक, जैसे वन से लेकर ये सॉरी सेवन्थ क्लास से लेकर टेंथ क्लास तक मेरी फर्स्ट पोजीशन आई क्लास में। ज़्यादा कंपटीशन था नहीं, मुझे कंपटीशन ज़्यादा मिला ही नहीं अपने स्कूल के टाइम में। मैं जितने मार्क्स लेके आती थी वही सबसे ज़्यादा होते थे उस टाइम पे, ठीक है। वन टू फाइव ये ये सॉरी सेवन टू टेन तक मैं फर्स्ट आई। उसके बाद फिर हमारा सेक्शन चेंज हुआ, मुझे इकोनॉमिक्स नहीं थी और मेरे स्कूल में होम साइंस थी। और होम साइंस मतलब मुझे खाना वाना बनाना इतना अच्छे से नहीं आता, लेकिन जब से यहाँ बिहार में मैं आई हूँ मैं खुद से ही खाना बना रही हूँ, मेरे को काफ़ी सारी चीज़ें अब बनाने आ गई हैं। तो उस टाइम पे मेरा इंटरेस्ट नहीं था खाना बनाने में, तो मेरे को इकोनॉमिक्स नहीं थी। इकोनॉमिक्स के लिए मेरा फिर से स्कूल चेंज हुआ और इलेवन ट्वेल्थ क्लास मैंने दूसरे स्कूल से की, वो भी गवर्नमेंट स्कूल था, इकोनॉमिक्स के साथ। मेरा जो है आर्ट्स बैकग्राउंड था, आर्ट्स से मैंने पढ़ाई की है। तो उसके बाद क्या हुआ, टेंथ क्लास ये एलेवेंथ क्लास में फिर मैं सेक्शन में फ़र्स्ट आई थी और ट्वेल्थ क्लास में भी मैं सेक्शन में फ़र्स्ट आई। और मेरी लगभग परसेंटेज थी eighty eight point eight, okay, twelfth class में। फिर मेरा क्या इंटरेस्ट था, मुझे एलएलबी करना था, लॉयर बनना था। पर उस टाइम जो उसके एंट्रेंस के जो फॉर्म फिलिंग का जो डेट था वो निकल गया। उसके बाद मेरे पास सिर्फ एक ऑप्शन बचा, वो था DELED में एडमिशन लेने का। मेरा इंटरनल मोटिवेशन नहीं था, इंटरनल में इतना इंटरेस्टेड भी नहीं थी टीचर बनने के लिए, लेकिन अब और कोई ऑप्शन नहीं था, एक साल बर्बाद चला जाता, तो फिर मैंने अपना एडमिशन DELED में करवाया। लकीली मेरे को वही DIET मिल गया जो आपका मेट्रो के रूट पे पड़ता था और नंबर वन DIET भी था। और मेरे को वैसे भी बस में ट्रैवलिंग करने में दिक्कत होती थी। अब ट्वेल्थ से निकलने के बाद अभी जैसे आप लोगों को एकदम कंफ्यूज रहते हो, आपने खुद से अकेले ट्रैवलिंग भी नहीं की होगी इतनी, उस टाइम मैंने भी नहीं की थी। फर्स्ट टाइम क्या हुआ, मैं स्कूल से निकली और जस्ट मैं करोल बाग पहुँच गई। करोल बाग मेरा DIET था, राजेंद्र नगर DIET, राजेंद्र नगर। तो मेट्रो में चढ़ना था और सीधे जो इतना लंबा डिस्टेंस हो गया। पहले जहाँ आप एक दो किलोमीटर में अपने स्कूल में पहुँच जाते थे, उसके बाद सीधा आप लगभग तीस किलोमीटर चालीस किलोमीटर दूर अपने DIET जा रहे हैं, तो वो एक मेरे लिए बहुत बड़ा टास्क था उस टाइम पे। ओके, DIET में एडमिशन होने के बाद क्या हुआ, मैंने देखा वहाँ पे, अरे यार यहाँ तो मुझसे भी ज़्यादा मार्क्स वाले बच्चे आ रखे हैं। जहाँ मैंने आपको बताया कि मैंने वन से लेकर ट्वेल्थ क्लास में इतना कंपटीशन देखा नहीं था, यहाँ पे आके ninety six percent, ninety four percent और मैं एटी एट परसेंट लेके बैठी थी। उसके बाद फिर भी फर्स्ट ईयर में मेरा इंटरेस्ट नहीं इंटरेस्ट नहीं था। स्कूल में भी क्या था कि बच्चे हल्के में लेते थे टीचर्स को, मतलब जो प्यूपिल टीचर्स थे हम थे, हमें हल्के में लेते थे बच्चे। और ये शायद हमारी भी गलती थी क्योंकि हम ज़्यादा उनसे फ्रेंडली हो जाएंगे तो फिर वो आपको हल्के में लेंगे, हैं। तो आपको नॉर्मल एक डेकोरम बना के रखना होगा अपनी क्लास में। फिर सेकेंड ईयर में क्या हुआ, मेरा सडन इंटरेस्ट चेंज हुआ। जब मैं अपनी एस पे गई थी तो वहाँ जो मेरे स्टूडेंट थे वो नंबर वन स्टूडेंट कहेंगे उनको, मतलब ऐसा कि हमारी वजह से मैम को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ऐसा उनके अंदर था। अगर मेरी एस सी पी ये supervision जब होता था तब मेरी क्लास पूरी शांत रहती थी, क्योंकि मतलब मैंने बहुत मज़ा किया अपने सेकेंड ईयर की एस सी पी में। और वहाँ स्टूडेंट के साथ जो मेरा रिलेशन बना उससे मेरा इंटरेस्ट डेवलप हो गया टीचिंग में। और मैंने कहा कि नहीं, अब मुझे बस टीचर ही बनना है, क्योंकि मुझे अब बच्चे बहुत अच्छे लगते हैं। इस वजह से सेकेंड ईयर में फिर मैंने पढ़ाई अपना स्टार्ट किया। तो सेकेंड ईयर में मेरे जो था, अगर हम एक्सटर्नल मार्क्स का देखेंगे तो एक्सटर्नल में मेरा हाईएस्ट मार्क्स था, लेकिन इंटरनल में क्योंकि आपका वो भी जुड़ता है, आपके हेल्थ एजुकेशन के मार्क्स जुड़ते हैं, जो आपके फाइल्स होती हैं उनके मार्क्स जुड़ते हैं, तो उस हिसाब से मेरा फिफ्थ या सिक्स रैंक बन रहा था अपने DIET में। लेकिन अगर एक्सटर्नल एग्ज़ाम देखें जो हमने रिटर्न लिखे होते हैं, लिख के देते हैं बाहर, उसमें मेरा फर्स्ट बन रहा था पोजीशन, मैंने खुद कैलकुलेट किया था ये। ओके, तो ऐसे करके आपकी DIET मेरी ख़त्म हुई। उसके बाद मैं आई अपना ग्रेजुएशन किया मैंने भारती कॉलेज से, तीन साल में मेरा ग्रेजुएशन हुआ। उसके बाद मैंने मास्टर किया डी यू दिल्ली यूनिवर्सिटी से। नॉन कॉलेज से मैंने अपना ग्रेजुएशन किया था और नॉन कॉलेज से ही मैंने अपना एम ए मास्टर्स किया है पॉलिटिकल साइंस में। तो जो अभी तक जो मेरी क्वालिफ़िकेशन है, मैं मास्टर्स कर चुकी हूँ M A in political science में। ओके, और उसके बाद जब मेरा एम ए हुआ, फिर यहाँ बिहार का फॉर्म निकला था टीचर का, और इसके बीच मैंने काफ़ी सारे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम भी दिए हैं, वो नहीं निकले। जनरल कैटेगरी से हूँ मैं भी, तो जनरल की कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा हाई चली जाती है। अब इसका जो भी रीज़न हो, ये जो भी रिजर्वेशन सिस्टम है इसकी वजह से, तो मेरा मार्क्स जो है कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के थ्रू इसमें नहीं आया। फिर क्या हुआ, बिहार में फॉर्म निकले थे टीचर के, मैंने वो फिल किए थे, तो उसमें मेरा नंबर आ गया। उसमें मेरा नंबर आया तो फिर मैं शिफ्ट हो गई बिहार में। और बिहार में शिफ्ट होने के बाद का जो प्रोसेस है वो मैंने आपको बताया भी है कि कैसे यहाँ पे ज्वाइनिंग होती है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप प्लीज़ वो वीडियो जाके देखें ज़रूर से ज़रूर। ओके, और उसके बाद से मैं यहाँ बिहार में पढ़ा रही हूँ, टीचर हूँ। अभी मेरे को लगभग छः महीने हुए हैं टीचिंग के फील्ड में प्रैक्टिस करते हुए। और इसके साथ ही जो है यूट्यूब पे भी मैं आपको गाइडेंस देती रहती हूँ, जो भी मेरी तरफ से हेल्प हो जाती है आपको। इसके साथ ही मैं एक सेपरेट वीडियो में आपको बताऊंगी कि ये मेरा यूट्यूब पे आने का अचानक से क्या मन बन गया, क्योंकि एक हल्का सा यहाँ पे इंट्रोडक्शन मैं आपको दे देती हूँ कि बीच में काफ़ी गैप हो गया था, टाइम हो गया था। लगा लो अब मैंने 2016 में अपना DELED किया, 2016 से लेकर 17, 18, 19, 20, 21, ये लगा लो आपके 4-5 साल हो गए बीच में। अब एक होता है ना इंसान का, आपको जॉब नहीं मिल रही होती तो आपका जो मोटिवेशन लेवल है वो अंदर से बहुत लो होने लगता है। क्योंकि आप, मैं बताती हूँ, मेरे घर में सबसे ज़्यादा पढ़ाई मैं करती थी। ए, जो पढ़ाई का स्ट्रेस सबसे ज़्यादा मेरे ऊपर रहता था। अगर मेरा एग्ज़ाम है तो मैं पूरे घर का एग्ज़ाम करवा देती थी, मतलब मुझे कोई आवाज़ नहीं चाहिए, कोई टीवी नहीं देखेगा, ऐसा ऐसा एनवायरनमेंट मैं क्रिएट कर देती थी अपने घर में। तो उसके बावजूद मेरी नौकरी नहीं हो रही है तो वो एक स्ट्रेस था इसलिए। और मेरी सिस्टर ने बोला कि ऐसे स्ट्रेस में रहने का कोई ज़रूरत नहीं है, आपको आपके टाइम से आपकी चीज़ें मिल जाती हैं, तो तुम क्या कर सकती हो, अपना यूट्यूब चैनल खोल सकती हो और उसमें बच्चों को पढ़ा सकती हो। फिर हल्का फुल्का मैंने ट्राई किया आने का, फिर जो भी था ये अच्छे से बताऊंगी क्योंकि ये वीडियो खुद ही दस मिनट की हो गई है ना, तो वो अच्छे से मैं बताऊंगी आपको। अगर आपको जानना हो यूट्यूब पे आने का सफ़र तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, वो भी एक बार डिस्कस करूँगी। तो इतना प्रोसेस था कि मैं अभी फ़िलहाल बिहार में एक गवर्नमेंट टीचर के रूप में काम कर रही हूँ। प्राइमरी वन टू फाइव के स्टूडेंट्स को मैं पढ़ाती हूँ, जिसमें आपका एक्टिविटीज़ के थ्रू होता है। मैं ट्राई करूँगी कि मैं जो भी एक्टिविटी क्लास में करवाती हूँ वो मैं आपको भी दिखाऊँ, ताकि आप जब अपने एस सी पी पे जाएंगे तो आप वहाँ पे दिखाएँ। और जो अभी तैयारी होके टीचर बनेंगे, मतलब कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम देके जिनका DELED हो चुका है, वो स्टूडेंट भी अपने स्कूल में जब लगेंगे तो ये सब एक्टिविटी कराएं ताकि बच्चों का इन्वॉल्वमेंट आपकी क्लास में ज़्यादा से ज़्यादा हो। ओके, हाँ, मेरी सिस्टर्स के बारे में भी बता देती हूँ। मेरे जो सिस्टर्स हैं, एक एक सिस्टर मेरी जो हैं आपका लाजपत नगर में टीचर है एमसीडी स्कूल में दिल्ली में। एक मेरी सिस्टर है वो अलीगढ़ में टीचर है यूपी में, और एक मैं खुद हूँ बिहार में। मतलब हम लगभग तीन स्टेट को अभी फ़िलहाल पढ़ा रहे हैं। <laughs> मेरे से छोटी एक और सिस्टर है, तो वो जो है आईएएस की तैयारी कर रही हैं। तो ऐसे हम तीन स्टेट का उद्धार कर रहे हैं एक तरीके से। और ये क्योंकि हम हमें खुद पसंद है टीचर बनना, इसलिए हम इस फील्ड में आ गए। अब मेरी कहानी तो आपको पता चल गई, स्टार्टिंग में इंटरेस्ट नहीं था, लेकिन बाद में बच्चों के साथ रह के आपको इंटरेस्ट आ जाता है। तो अगर आपका भी अभी इंटरेस्ट नहीं है तो भी फिर बाद में आपको आ जाएगा इंटरेस्ट अपने बच्चों के साथ। कहाँ मैं एलएलबी करके लॉयर बनने का सोच रही थी, और अब मैं मेरा पूरा मोटिव है कि मेरे को टीचर बन के ही रहना है, क्योंकि आई लव टीचिंग, मुझे मज़ा आता है पढ़ाने में। ओके, तो ये था छोटा सा वीडियो, कैसा लगा मेरे बारे में आपको जान के। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। Okay, thank you.